जय काल भैरव। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम काल bhairav sadhna में, और मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त रश्मि मेनन। दर्शकों, ये तो आप सभी जानते हैं कि भगवान की पूजा अर्चना करके उनकी सिद्धियां प्राप्त करना इतना आसान नहीं होता, क्योंकि भगवान अपनी असीम कृपा बरसा देते हैं उनके ऊपर जिनको उनकी सिद्धियां प्राप्त हो जाती हैं। और ऐसा किस प्रकार से हो पाता है ये हर कोई जानना चाहता है, क्योंकि यदि हम किसी की उपासना करते हैं तो हम ये चाहते हैं कि उनका आशीर्वाद प्राप्त हो जाए, हमें सिद्धियां प्राप्त हो जाए, हमारे पास इतना ज्ञान हो जाए कि हम दूसरों का मार्गदर्शन कर सकें। तो आज आपको ये बताएंगे कि किस प्रकार से काल भैरव की सिद्धियां प्राप्त की जा सकती हैं, किस प्रकार से काल भैरव की साधना करनी चाहिए, और ये सब आपको बताने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जाने माने सदगुरु डॉक्टर श्री तारामणि जी। तो आइए इनका स्वागत कर लेते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका जी।
धन्यवाद। जय श्री काल भैरव।
तो दर्शकों, यदि आप भी जानना चाहते हैं किस प्रकार से काल भैरव की साधना करनी चाहिए, कैसे उनका आशीर्वाद आपको प्राप्त हो सकता है, ये सारी जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं। कार्यक्रम के बाद आप संपर्क कर सकते हैं, आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं। आपकी कोई भी समस्या है जिसके बारे में समाधान प्राप्त करना चाहते हैं या फिर सिद्धियों के बारे में अन्य प्रकार की जानकारियां प्राप्त करना चाहते हैं तो जरूर संपर्क करें। नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं। तो महाराज जी, जिस प्रकार से आप जो है काल भैरव जी के उपासक हैं, उनकी उपासना करते हैं, आपको सिद्धियों की भी प्राप्ति है, तो सबसे पहले मैं चाहूंगी आप हमारे दर्शकों को अपने बारे में कुछ बताएं।
मैं श्री काल भैरव आश्रम लखनऊ का संस्थापक हूँ। मेरा ओरिजिन उत्तराखंड पौड़ी गढ़वाल से है। मेरे दादा परदादा सभी वहाँ पर अपनी तंत्र साधनाओं को, मंत्र साधनाओं को, ध्यान साधनाओं को करते हुए आए हैं। मुरादाबाद के जो महाराजा थे उनके मुख्य पुरोहित के रूप में हमारे दादा परदादा सब विराजमान थे। मैं लगभग 12-15 वर्षों से देश भर में घूम के ध्यान, तंत्र और मंत्र के जो वास्तविक स्वरूप हैं उनका प्रचार प्रसार कर रहा हूँ, लोगों को दीक्षा दे रहा हूँ और भगवान भैरव का वास्तविक स्वरूप क्या है उनका सबसे परिचय करा रहा हूँ। भगवान भैरव साक्षात शिव के स्वरूप हैं, ना कि उनके अवतार। भगवान भैरव साक्षात शिव का स्वरूप इसलिए हैं क्योंकि शिव ने जब जब विध्वंस रूप धारण किया है तो वो शिवत्व को छोड़ के उग्र हुए हैं और उन्होंने पाप का, दुराचार का संहार किया है। और उसी प्रकार से आज भी वो इस जगत में फैली हुई जितने भी प्रकार के पाप हैं, अनैतिकता है, उन सब का विध्वंस कर रहे हैं अलग-अलग माध्यम से। भगवान भैरव के वास्तविक स्वरूप, जो उग्रतम स्वरूप है काल भैरव, उनकी स्थापना हमने लखनऊ के पास एक छोटा सा गांव है हिंडौरा, शहर से बहुत दूर वहाँ पर स्थापना करी है और वहाँ पे दूर दूर से देश और विदेश से सभी साधक आके अपनी साधनाओं को एकांत में, जंगल के मध्य, प्राकृतिक वातावरण में, गुरु सानिध्य में पूरे विधि विधान से उस साधनाओं को कर रहे हैं।
जी हाँ, बिल्कुल आचार्य जी, महाराज जी, बहुत अच्छी बात है ये जो आपने बताया कि वहाँ पर काल भैरव आश्रम की जो है आपने स्थापना की है, लोग आकर सिद्धियाँ करते हैं। अगर बात करें आपकी तो आप लगभग कितने वर्षों से लोगों का मार्गदर्शन कर रहे हैं या फिर कितने वर्षों तक आपने सिद्धियाँ प्राप्त करने में लगा दी है अपनी?
मैंने आठवीं कक्षा में जब था मैं, तब से मैंने अज्ञानतावश जो मेरे दादा परदादाओं की पुस्तकें थीं उनका अध्ययन करना शुरू करा। समझ में बहुत कम आता था, लेकिन फिर भी अध्ययन करते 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 गायत्री के पुरस्चरण करते हुए भगवान भैरव की उपासना साधना जो भी उस समय के हिसाब से उस बालकपन में मुझे समझ में आता था वो मैं करता चलता था। पुस्तकों को अध्ययन करते करते धीरे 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 वर्ष बीतते गए। मैं अपनी जो जो सांसारिक एजुकेशन है उसका मैंने पूरा करा, मैंने एमबीए कंप्लीट करा, साथ साथ मैं साधनाएं भी करता रहा। उसके साथ साथ मैं आश्रमों में, जंगलों में, मठों में, गुरुओं के पास, शमशान घाटों में और ऐसी ऐसी अनेक गुप्त स्थान, गुफाएं जहाँ जहाँ बैठ के मैंने साधनाएं करी हैं, उन उन स्थानों पर जाके मुझे प्राप्त हुआ है सारा जो भी आज मैं आप सबके सामने आपको मैं दे रहा हूँ।
जी।
और ये जो साधनाएं हैं, इन साधनाओं का मूल ही यही है कि आप जब तक गुरु के निर्देशन में ना करें तब तक आपको वो तत्व जागृत नहीं होता है। क्योंकि जब तक मैंने बालकपन में जो जो चीज़ें करी उसमें वो पूर्णता हासिल नहीं कर पाया मैं, क्योंकि आप जब तक गुरु का मार्गदर्शन नहीं होगा आप उस पैटर्न को समझ नहीं पाओगे कि शक्ति का उद्वेग कहाँ उठता है, शक्ति कहाँ मस्तक पटल पे चढ़ती है, कहाँ नीचे गिरती है। ये सभी चीज़ों को बताने के लिए गुरु की बहुत आवश्यकता है। और इन्हीं सब चीज़ के लिए मैं आश्रम में, अपने श्री काल भैरव आश्रम में सभी साधकों को गुरु पदासीन होके एकदम मित्रवत होके उनको उनकी साधनाएं मैं करा रहा हूँ।
जी बिल्कुल सदगुरु जी, बहुत अच्छी बात है कि आप इस तरीके से उनकी साधनाएं करा रहे हैं ताकि उनका भी मार्गदर्शन हो जाए, उनको सिद्धियां प्राप्त हो जाएं और कोई गलती नहीं हो उनसे, क्योंकि एक छोटी सी चूक जो है बहुत बड़ा नुकसान कर सकती है।
हम्म। हम्म। जी।
बिल्कुल, तो आपने अपने बारे में बता दिया, आपने ये भी बताया कि काल भैरव क्या है, लेकिन मैं आपसे ये जानना चाहूँगी, बहुत से लोग होते हैं जैसे कि आपने कहा कि शिव जी के ही रूप हैं, बहुत से लोग इनमें अंतर नहीं समझ पाते हैं। मैं चाहूँगी आप हमारे दर्शकों को बताएं कि काल भैरव जी में और भगवान शिव जी में अंतर क्या है।
भगवान काल भैरव और शिवजी में जहाँ तक मेरा अपना अनुभव है और जो शास्त्रों में वर्णित है उसके आधार पर जब हम देखने जाते हैं तो बहुत सूक्ष्म अंतर उसमें समझ में आता है। बहुत सूक्ष्म अंतर सिर्फ इतना है कि शिव या तो कैलाश पर बैठे हैं या तो शमशान में भस्म रमा के बैठे हैं, बिल्कुल शांति में। उनके पास परिवार भी है, उनके पास सब कुछ है, लेकिन वो आंख बंद के बंद करके बैठ के समाधिस्थ हैं, उनको कुछ भी नहीं चाहिए। लेकिन जब वही शिव तत्व जब जागृत होता है कुछ करने के लिए, कुछ विध्वंस करने के लिए, क्योंकि शिव का विध्वंसकारी ही रूप है। विष्णु चलाते हैं, ब्रह्मा उपजाते हैं और शिव उसका विध्वंस करते हैं। तो जब शिव अपने शांत स्वरूप को छोड़ के विध्वंसकारी रूप में आते हैं तो उनके अलग-अलग रूप निकल के सामने आते हैं। चाहे हम रुद्र अवतार बजरंगबली के रूप में ले लें, चाहे हम वीरभद्र के रूप में ले लें, चाहे हम भगवान भैरव के रूप में ले लें, ये सब उन्हीं के ही अवतार के रूप में शास्त्रों में वर्णित है। लेकिन जब कोई साधक इनकी सिद्धियों, इनकी उपासनाओं में उतरता है तो ये पाता है कि भगवान भैरव ही शिव हैं, शिव ही भगवान भैरव हैं, दोनों में कोई अंतर ही नहीं पाता है। वो उसकी भाव दशा के ऊपर निर्भर करता है कि यदि कोई शिव तत्व को उपलब्ध होना चाहता है, गुरु तत्व शिवत्व को उपलब्ध होने के बाद ही उपलब्ध होता है। यानी कि जिसकी समाधि लग गई, जो परम में लीन हो गया, जिसका प्राण ब्रह्म में लीन हो गया, वो शिवत्व को उपलब्ध हो गया। और शिवत्व को उपलब्ध होने के बाद उसकी एक ऐसी स्टेज आती है कि न वो बाहर कुछ बताने वाला होता है, न तो भीतर कुछ जाने वाला होता है, वो शांत चित्त होकर बैठा होता है। लेकिन जब वो एक्शन में आता है, कुछ बताने के लिए आता है, तब उसका भैरव स्वरूप सामने आता है, चाहे वो गुरु पदासीन होके कुछ बता रहा हो, चाहे हाथ में तलवार और खड़ग लेके कुछ ठीक कर रहा हो।
जी बिल्कुल, आपने सही कहा कि काल भैरव जी जो हैं वो भी जो है अपना विकराल रूप जब लेकर आते हैं तो इसलिए लाते हैं ताकि लोगों का मार्गदर्शन किया जा सके या फिर यदि कोई गलत कार्य कर रहा है तो उसको रोका जा सके।
जी, तुमको दंड मिल सके।
बिल्कुल, तो आप जैसे कि सिद्धियों की प्राप्ति करी हुई है आपने और आप लोगों को भी करवाते हैं ताकि उनका जीवन आसान बन सके और वह भगवान की पूजा अर्चना में लीन होकर अपने जीवन को सुखमय तरीके से व्यतीत कर पाएँ। तो आप अपना भक्त बनाने से पहले या शिष्य बनाने से पहले सामने वाले में क्या चीज़ें देखते हैं जो आपका भक्त बनने आता है? क्योंकि ज़रूरी होता है मन का साफ होना, मन का शुद्ध होना।
हम्म, जी
तो आप किस प्रकार से चयन करते हैं अपने भक्तों का, या फिर कोई भी आ जाता है आप उनको मतलब सिखा देते हैं सिद्धियां, किस प्रकार से आप उनका चयन करते हैं?
जी जी। सबसे प्रथम तो जब मेरे पास जो मेरा व्हाट्सएप का माध्यम है, जिसके माध्यम से लोग मुझसे संपर्क करते हैं, या कोई ऐप है या कॉल है जिसके माध्यम से लोग संपर्क करते हैं, तो उनके मुख से बोला हुआ पहला शब्द, उनके द्वारा लिखा हुआ पहला अक्षर ही उनकी पूरी हिस्ट्री, पूरी ज्योग्राफी मेरे सामने पेश कर देता है। उससे पता चलता है कि इस व्यक्ति का क्या संस्कार है, ये गुरु से बात करने की तमीज़ में है कि नहीं, उसको पता है भी कि नहीं कि कैसे किसी गुरु के पास भिक्षाटन करके भीख मांगता हुआ याचक जाता है कि हे गुरुदेव, मैं उस अंधकार में भटक रहा हूँ, मुझे उस परम के दर्शन कराइए, मुझे मुक्ति का मार्ग दिखाइए, मुझे साधना का मार्ग दिखाइए, मेरी आत्मा रो रही है, तड़प रहा हूँ इस संसार के बंधनों से।
ये भाव दशा एक साधक की जब होती है तो उसको मैं बिल्कुल हृदय से लगाता हूँ। लेकिन वही साधक कुछ ऐसे भी आते हैं जिनका संस्कार, जिनकी भाषा, जिनकी बोली, जिनका समाज उनको उसके अंदर वैसी चीज़ें नहीं डाल पाता है जो इस साधना के साधक के लाइन में आने में ज़रूरी है। उसके लिए मैं उसको कुछ समय देता हूँ, कुछ मैं जाप बताता हूँ या कुछ उसको ऐसा उपाय बताता हूँ कि उसके अंदर वो भीतर संस्कार, वो मृदुता, वो सौम्यता, वो धीरता वो आए, ताकि कम से कम वो उस तल पे तो आए जब मैं कुछ बोलूँ और उसके भीतर उतर पाए। तो उन चीज़ों को बताने के लिए सबसे पहले जो भी माध्यम से मेरे से बात होती है उन माध्यम से मैं उनको समझाता हूँ और इन साधना मार्ग के लाभ और हानि भी बताता हूँ, ताकि उस साधना में उतरने से पहले उसको ये पता रहे कि वो किस क्षेत्र में जा रहा है। इस क्षेत्र में, साधना क्षेत्र में जब व्यक्ति जाता है तो साधना क्षेत्र मुक्ति पथ है। ये सत्य है कि जब उस पथ पे चलता है तो कठिनाइयाँ आती ही आती हैं, लेकिन उसके जहाँ हानि सांसारिक दृष्टिकोण से है, उसी प्रकार से सांसारिक दृष्टिकोण से लाभ भी उसके बहुत ज़्यादा हैं।
जी बिल्कुल महाराज जी, ऐसा कहा भी जाता है कि जिस चीज़ की हानि होती है कहीं ना कहीं लाभ भी होते हैं, यानी कि ये भी कह सकते हैं कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ता है।
जी।
यदि आप सच्चे साधक बनना चाहते हैं, भगवान के उपासक बनना चाहते हैं, या कहें कि उनके सच्ची भक्ति करना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं आपको कुछ हानियाँ भी भोगनी ही पड़ेंगी।
बिल्कुल। हम्म। जी। हम्म।
तो जिस प्रकार से आपने बताया कि किस किस तरीके से साधना की प्राप्ति कर सकते हैं, कैसे साधक बन सकते हैं सच्चे, तो सिद्धियों का इस्तेमाल तो बहुत से लोग गलत कार्यों के लिए भी कर लेते हैं। तो भगवान काल भैरव की सिद्धियों की प्राप्ति करते समय कौन सी बातों का ध्यान हमें रखना चाहिए?
जी। भगवान काल भैरव की सिद्धि या साधना या उनकी उपासना, जब हम लोग संसार में जब देखते हैं तो कहते हैं हमें काल भैरव की सिद्धि करनी है, लेकिन ये बहुत कठिन है, बहुत ज़्यादा कठिन है। क्यों? क्योंकि एकमात्र भगवान भैरव ही ऐसे देव हैं जो बिल्कुल नीति नियम पे चलते हैं। नीति नियम पे चलने का अर्थ है कि उनको असत्य पसंद नहीं है, उनको बिल्कुल सत्य पे चलने वाले व्यक्ति पसंद हैं।
जी।
दूसरा, जो स्त्रियों की इज्जत नहीं कर सकता है, उनकी बेइज्जती करता है, कुछ भी मुख में आके बोल सकता है बिना सोचे समझे, वैसे लोग उनको पसंद नहीं हैं। ऐसे ही कई सारे दुर्गुण जो समाज में फैले हुए हैं, जिनको लोगों ने अपने भीतर संस्कार बना के गांठ बांध के बैठा रखा है, उनके मार्ग में अगर इस प्रकार का व्यवहार वो करते हैं तो उनको भगवान भैरव दंड भी बहुत खतरनाक देते हैं। तो कुछ मर्यादाओं का पालन करते हुए अगर साधक उनकी साधना में उतरता है तो सिद्धि तो बहुत दूर की बात है। सिद्धि तो ये हो गया कि अगर काल भैरव की सिद्धि हो जाती है तो वो स्वयं काल भैरव का स्वरूप हो जाता है।
बिल्कुल।
तो उनकी सिद्धि तो बहुत दुर्गम है और वो सिर्फ ऐसे देव हैं, अगर आप भगवान भैरव की साधना में उतरते हैं तो बिना गुरु के अगर आप उतरते हैं तो वो आपका या तो टांग तोड़ देते हैं या तो सर फोड़ देते हैं, बहुत कठिन है। तो ये तो हो गया अगर सिद्धि की बात हम कर रहे हैं। हाँ, अगर उनकी साधना में कोई उतरता है, उनकी उपासना में कोई उतरता है, तो वो इतनी विशाल और इतनी भयानक एनर्जी है, तो भगवान भैरव की सेना में भूत प्रेत गण यक्ष किन्नर इत्यादि सब चलते हैं। तो जब भगवान भैरव की उपासना में कोई उतरता है तो उसमें वो बैठा हुआ ईष्ट वो देखता है और कहता है कि ये साधक अगर ये उपासना कर रहा है तो इसकी मैं परीक्षा लूँगा। और उस परीक्षा में बहुत कठिन परीक्षा होती है। उस कठिन परीक्षा में उनको मुख से कुछ असत्य भी बुलवा दिया जाता है। उसको अगर वो विवेक जागृत नहीं हुआ है तो उसको उसके हाथ से कुछ दुष्कर्म भी करवा दिया जाता है। और वो नहीं करवाते हैं, उनके जो जांच करता होते हैं, जैसे एग्ज़ाम में होते हैं, वैसे उनके भूत प्रेत गण आके या तो उसको आपने देखा होगा कई सारे aghori अवघड़ नशे में डूबे रहते हैं और कहते हैं मैं भैरव मैं भैरव हूँ।
जी।
तो वो उनके जो भूत प्रेत गण हैं, क्योंकि भोग उनको लेना होता है, भैरव को तो किसी चीज़ से कोई मतलब नहीं है, तो उनके भूत प्रेत गण परीक्षा के लिए आते हैं, उनको भोग चाहिए होता है, वो उनके अंदर से ऐसी भावना पैदा करते हैं कि अब तुम जो भोग ले रहे हो, चाहे मदिरा ले रहे हो, चाहे कुछ भी ले रहे हो, तो आप जब उसको ले रहे हो तो उनको ऐसा लगता है कि साक्षात भैरव ही ले रहे हैं, क्योंकि उनका गुण ही है ना, गुण ही धारण किए हुए वो आ, कोई भूत प्रेत गण आया हुआ है, उनके थोड़े बहुत काम भी होने लगते हैं, तो उनको लगता है कि अब तो मैं साक्षात भैरव हो गया।
जी, जी।
और यही चीज़ अगर गुरु के साथ अगर कोई कर रहा हो, गुरु के सानिध्य में कोई कर रहा हो, तो उसको गुरु बताता है कि अभी तुम भटक रहे हो, ये भटकने का टाइम है, तो अब सुधर जाओ।
जी।
तो जिसके पास गुरु नहीं होगा वो वहाँ भटक जाएगा।
वो भटक जाएंगे। बिल्कुल आचार्य जी, बहुत अच्छे तरीके से आपने बताया जिस प्रकार से सदगुरु जी आप लोगों का मार्गदर्शन करते हैं ताकि वे भगवान का आशीर्वाद प्राप्त कर सकें, उनके सच्चे भक्त कर सकें, ये बहुत ही अच्छी बात है। जानकारी और भी आपसे लेना चाहते हैं, लेकिन फिलहाल समय का अभाव है, हमें यहाँ रुकना होगा। लेकिन आप यहाँ पर आए, इतनी अच्छी अच्छी जानकारी हमारे दर्शकों को दी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जय श्री काल।
तो दर्शकों, यदि आप भी काल भैरव जी की सिद्धियां प्राप्त करना चाहते हैं, उनका आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं, उनके सच्चे भक्त बनना चाहते हैं या फिर उनकी उपासना करना चाहते हैं, तो मार्गदर्शन प्राप्त करने के लिए आप भी संपर्क कर सकते हैं। नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं। फिलहाल हमें आपसे आज्ञा लेने का वक्त आ चला है। आपसे होगी फिर से मुलाकात अगले एपिसोड में, तब तक के लिए दीजिए आज्ञा। जय काल भैरव।